बस बाइट की खबरी लगातार देखने के लिए हमारे यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब करें और पैल आइकॉन को दबाएं इस खबर के प्राय जग है जैना ज्वेलर्स आबुलेन मेरट मेरट के एपेक्स हॉस्पिटल में एक बच्ची की मौत के बाद परिजनों ने हंगामा कर तोड़ फोड की परिजनों ने आरोप लगाया कि गलत इंजेक्शन से बच्ची की मौत हुई है बच्ची के मढने के बाद डर के कारण हॉस्पिटल स्टाफ वहां से भाग खड़ा हुआ हॉस्पिटल में काफी देर तक हंगामे किप हालात बने रहे परीजनों के सीधा आरोप लगाया लोकल दवाईयां इस्तमाल किये जाने की बात की गई तो वहां मौझूद चिकित सक्ट ने जवाब दिया कि वह यहां जनसेवा नहीं बलकी वेवसाय कर रहे हैं बाद में पुलिस ने वहां पहुँचकर हालात पर काबू पाया देरात दोनों पक्षों में समझोता भी हो गया जो परीजन हॉस्पिटल स्टाफ पर लापरवाही का चीक चीक कर आरोप लगा रहे थे वे यह लिख कर दे गए कि उन्हें आगे कोई कारवाई नहीं करनी है हॉस्पिटल मालिक अब्दुल सत्तार हैं देखिए हॉस्पिण पर हॉस्पिण्य मैंज़ स्टतार वही मुहम्मद शाहनवाज ने ये कहा जब सुबह आया ता लड़की के लिए तो डोक्टर साब ने जो टीट्विंड लिखा हुआ था उसके अपोजिट ये दवाई लगा देते डोक्टर ने तो जो ब्रांट लिखे थे वो ठीक लिए थे उसके जो मेडिकल इस्टोर वाला है उसने लोकल ब्रांट दिये हुए थे इसमें डोक्ट साब की गलती है कि दोक्ट साब में भी चेक नहीं करें किया लिख रहा हूं और वो लगवार हैं जानके लोकल चल रही है यह की बनी हुई डोक्टर ने लिख रखा उसने वो लोकल दे रखा है उगमेंटिन सोल का एज़ी तो समय से लोकल लगा रखा इंजेक्शन उसके बच्ची के और उल्टे सीरे पैसे मांग देते हैं उसके और बच्तमीजी भी कर देते हो अब कहले इतना ही आप देखते रहें फास्ट बाइट टीवी और हां अपने इस चैनल को लाइक करना पे सब्सक्राइब करना ना भुले नमस्कार